Aao Karen aur sikhe प्रोजेक्ट कार्य 27 मैं बड़ी तू छोटी, ये गतिविधि करेंगे तब हम सीख पाएंगे संख्याओं की तुलना। ठीक है, पहला प्रश्न है बड़ी संख्या पर घेरा लगाना है। ठीक है, दो संख्या है, इनमें से बड़ी कौन है उस पर घेरा लगाना है। तो कैसे पता चलेगा? तो भैया देखो इन संख्याओं में क्या रहता है, इकाई, दहाई, सैकड़ा। सैकड़ा के पास कितने होते हैं? सौ सौ के। ठीक है, दहाई के पास दस दस के बंडल और इकाई के पास एक एक के। तो देखिए इसके पास नौ इकाई दहाई सैकड़ा यानी कि सौ सौ के नौ है, यानी नौ सौ सैतालीस, और ये इसके पास सौ सौ के सात यानी सात सौ उनचास। तो सबसे बड़ी संख्या कौन है? नौ सौ सैतालीस। इकाई दहाई सैकड़ा हजार यानी एक हजार बासठ, एक हजार छब्बीस। तो इकाई से इकाई दहाई सैकड़ा हजार तो सेम है, ठीक है, सैकड़ा भी सेम है, परंतु देखिए इकाई दहाई, दहाई इसका छह है, इसका दहाई दो है, यानी दस दस के इसके पास छह है, इसके पास दस दस के दो है, यानी बीस है। तो बड़ा कौन? ये बड़ा, एक हजार बासठ बड़ा। पांच सौ उनसठ, पांच सौ छिहत्तर, सैकड़ा भी समान है, परंतु यहाँ देखिए दहाई का अंक छह है, इसका दहाई का अंक क्या है? सात है। तो कौन बड़ा? ये बड़ा। दो हजार नौ सौ चार और दो हजार उनपचास, कौन बड़ा साहब? ये बड़ा कि ये बड़ा? तो वही तरीका है, हजार पर दो है तो भैया यहाँ तक तो समान चले। अब सैकड़ा इसका नौ है, इसका सैकड़ा कौन है? जीरो है, यानी इसके पास सौ सौ के नौ बंडल है, इसके पास जीरो बंडल है, तो भैया ये है बड़ा। ठीक है, बड़ी है ये बड़े का निशान, छोटा है का चिन्ह लगाना है। ठीक है, तीन सौ तैतीस बड़ा कि दो सौ तैतीस बड़ा? तो इसके पास क्या है? सैकड़ा तीन है, इसके पास सैकड़ा दो है, तो कौन बड़ा? ये बड़ा। ठीक है, एक सौ तीन बड़ा कि इकतीस बड़ा? तो भैया इसके पास तो सैकड़ा है ही नहीं, तो ये बड़ा। चार हजार सात सौ सात बड़ा कि चार हजार सतहत्तर बड़ा? कौन बड़ा? तो भैया ये बड़ा। ठीक है, नीचे लिखी संख्याओं को बढ़ते हुए क्रम में लिखना। तो बढ़ते हुआ क्रम क्या होगा? पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा। तो भैया इनमें सबसे छोटा नजर कौन आ रहा है? तो भैया इनके पास तो सैकड़ा है, इनके पास सैकड़ा नहीं। अब इन दोनों में टक्कर होगी, ये पचपन है, इक्यावन है, इसका दहाई का अंक पांच है, इसका भी दहाई का अंक है, तो यहाँ तो बराबर है, परंतु इकाई इसका पांच है, इकाई इसका एक है। तो सबसे छोटा इक्यावन, फिर उससे छोटा, उससे बड़ा पचपन। अब इन दोनों में झगड़ा होगा तो सैकड़ा पांच, सैकड़ा पांच, ठीक है, दहाई जीरो, दहाई पांच, तो ये इससे छोटा है तो पांच सौ पांच और अंत में पांच सौ पचपन। तो ये हो गया हमारा बढ़ता हुआ क्रम। अब इसका उल्टा करना है घटता हुआ क्रम, तो घटते हुए क्रम में सबसे बड़ा पहले आएगा, तो सबसे बड़ा कौन? 950, फिर इससे छोटा 620, 620, फिर इससे छोटा 590 और सबसे छोटा पिचासी। ये कैसा क्रम है? घटता हुआ क्रम, अवरोही क्रम, और ये आरोही क्रम। ठीक है, अगला प्रश्न है 107 से बनी सबसे बड़ी संख्या बनाना है। तो सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए क्या शर्त है कि जो तीन अंक बनेंगे तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, सैकड़ा का अंक सबसे बड़ा होना चाहिए। तो सबसे बड़ा अंक कौन है? सात, तो सात। ठीक है, अब उस ये सात तो यूज कर लिया, बचा एक और शून्य। अब दहाई का अंक सबसे बड़ा होना चाहिए, सबसे बड़ा जीरो है कि एक है, तो एक बड़ा है और अंत में है सात सौ दस। ठीक है, सबसे छोटी संख्या बनानी है तो सबसे छोटी संख्या क्या करें, जीरो आगे लिख दें, कोई महत्व ही नहीं है, सबसे छोटा अंक सबसे पहले लिखेंगे, फिर एक लिख दिया, फिर सात लिख दिया, तो क्या बना है, ये तो सत्रह बना है। ठीक है, तो ये सबसे छोटी संख्या हो गई। अब यहाँ देखिए, खाली स्थान में दो संख्याओं के बीच और ठीक बाद और ठीक पहले वाली संख्या लिखना है। ठीक है, आठ और दस के बीच में नौ आते, निन्यानवे एक सौ बीस के बीच में सौ आते, चौवालीस पैंतालीस छियालीस, दो सौ पाँच दो सौ छह दो सौ सात, सौ एक सौ एक, सौ के पहले निन्यानवे, अट्ठासी उन्नबे सत्यासी। ये हो गया हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट। प्रोजेक्ट है बड़ी में बड़ी तू छोटी संख्याओं की, वही करना है तुलना। प्रश्न पहला है, नीचे लिखी संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या पर घेरा बनाना है। तो सबसे बड़ी संख्या ढूंढे इसमें से। ठीक है, तो सबसे पहले कितने अंक हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा। सैकड़ा जिसका बड़ा वो संख्या सबसे बड़ी, तो इसका है सैकड़ा आठ, इसका नौ, इसका तीन, इसका तो सबसे बड़ा सैकड़ा कौन है, इसका तो संख्या क्या बनी नौ सौ अंठानवे। सबसे बड़ी संख्या ढूंढना है ना, तो इसमें इकाई, दहाई, सैकड़ा, एक सैकड़ा, एक सैकड़ा, एक, यहाँ सैकड़े से तो कोई पता ही नहीं चलता कौन बने। अब किस पे आओ, सैकड़ा सभी का एक है। अब दहाई का अंक सबसे बड़ा होना चाहिए, तो इसका एक है, इसका तीन है, इसका तीन है, इसका तो जीरो है, तो लड़ाई किसमें, इसमें और इसमें होगी। ठीक है, अब इसका इकाई का अंक क्या है, जीरो, इसका इकाई का अंक क्या है, एक है, तो बड़ा कौन, एक सौ इकतीस। ठीक है, चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं और घेरा बना देते हैं। ठीक है, ये सबसे बड़ी थी, इसमें से एक सौ इकतीस सबसे बड़ा आया। अब इसमें दहाई सैकड़े पर चार, सैकड़े पे चार, सैकड़े पे चार, सैकड़े पे चार, इससे निर्णय नहीं होगा कि कौन बड़ा, सब दहाई पर आओ, इसका चार, इसका चार, इसका एक, इसका ये तो हट गए साहब। ठीक है, इसमें और इसमें झगड़ा हो रहा, अब ये बड़ा कह रहा है मैं बड़ा है, मैं बड़ा। अब इकाई पे आओ, इसका इकाई जीरो है, इसका इकाई एक है, तो ये बड़ा, कौन बड़ा, चार सौ इकतालीस बड़ा चार सौ चालीस से।
अब इसके तो दो अंक है, ये तो लड़ाई में शामिल ही नहीं है। अब इनमें देखिए सैकड़ा, इसका तीन, इसका तीन, इसका तीन, ठीक है, अब तीनों ही हो सकता है। अब दहाई पर चलो, इसका तीन दहाई, इसका जीरो, इसका तीन, तो ये हट गया, ये दोनों बचे। अब इनमें से बड़ा कौन, इसका इकाई एक है, इसका शून्य, तो बड़ा तीन सौ इकतीस, तीन सौ इकतीस बड़ा है। अगला प्रश्न है, नीचे लिखी संख्याओं में से सबसे छोटी संख्या पर घेरा बनाना है। अब इसका उल्टा सोचेंगे, सबसे छोटी संख्या, ठीक है, तो सबसे छोटी संख्या का सबसे बड़ा अंक यानी इकाई दहाई सैकड़ा सबसे छोटा होना चाहिए। इसका सैकड़ा एक, इसका सैकड़ा एक, इसका सैकड़ा एक, इसका सैकड़ा एक, इससे निर्णय नहीं होगा। अब दहाई का अंक देखिए, सबका छोटा, सबसे छोटा जिसका होगा वो संख्या होगी सबसे छोटी। दहाई एक, दहाई एक, दहाई जीरो, दहाई जीरो, ये तो बड़ी संख्या है, इनको छोड़ो। अब ये और ये हो सकती है। अब इकाई का अंक इसका एक है, इसका जीरो, तो भैया यही सबसे छोटी संख्या है सौ। अब इनमें सबसे छोटी संख्या छह छह सौ छह, छह सौ साठ, छह सौ छाछठ, तीनों ही इकाई दहाई सैकड़ा है, परंतु इसके बाद सैकड़ा नहीं है, तो ये सबसे छोटी संख्या छाछठ। अगली संख्या देखिए पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ बावन, पाँच सौ पचपन, दो सौ पाँच, ठीक है, ये सब में सैकड़ा पाँच है, सैकड़ा पाँच है, ये तो दोनों बड़ी संख्या हट गई। अब इसमें और इसमें चेक करेंगे तो दहाई का अंक इसमें पाँच है, इसमें जीरो है, तो संख्या यही सबसे छोटी है दो सौ पाँच। अगली संख्या नौ सौ आठ, नौ सौ अस्सी, नौ सौ नौ, आठ सौ अट्ठासी, ठीक है, सबसे छोटी संख्या का सैकड़ा का अंक सबसे छोटा होना चाहिए, ये नौ है, नौ है, ये तो गई, ये और ये हो सकती है। अब क्या है दहाई के अंक पर, दहाई का अंक इसका जीरो है, इसका आठ है, तो ये सबसे छोटी आठ सौ नौ। अगला प्रश्न बोल रहा है नीचे लिखी संख्याओं को बढ़ते हुए क्रम लिए, आरोही क्रम में लिए। आरोही क्रम का मतलब क्या, सबसे छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर सबसे बड़ा, इस प्रकार से संख्याओं को क्रम में जमाएंगे तो सबसे छोटी संख्या क्या आएगी, सबसे छोटी संख्या ये हो सकती है या हो सकती है। तो इसमें क्या करें, इसका दहाई का अंक तीन है, इसका दहाई का अंक छह है, तो सबसे छोटी संख्या तीन सौ छत्तीस, ठीक है, इससे बड़ी संख्या तीन सौ तिरसठ, इससे बड़ी संख्या छह सौ तैतीस की छह सौ तिरसठ, तो ये बड़ी संख्या है, तो सबसे ये आएगी सबसे पहले छह सौ तैतीस और सबसे बड़ी संख्या छह सौ तिरसठ। ये हो गया हमारा आरोही क्रम यानी बढ़ता हुआ क्रम। इसी प्रकार इसमें देखेंगे सबसे छोटी संख्या कौन है, नौ सौ छः, छह सौ नौ, छह सौ उनसत्तर या छह नौ सौ, तो इसमें और इसमें सबसे छोटी संख्या है छह सौ नौ, छह सौ नौ, छह सौ नौ, इससे बड़ी छह सौ उनसत्तर, इससे बड़ी छः सौ, नौ सौ छः और सबसे बड़ी नौ सौ छन्नू। इसमें देखिए सबसे छोटी संख्या ये सात, ये छः, सात, आठ, तो सबसे छोटी संख्या ये होगी क्योंकि इसका सैकड़ा सबसे छोटा है छः सौ उनसठ। इससे बड़ी संख्या बड़ी कौन है तो छः सात सौ अड़सठ, इससे बड़ी संख्या सात सौ उनसत्तर और सबसे बड़ी संख्या आठ सौ इक्यासी। अब इसमें देखिए इसका सैकड़ा एक, बाकी के सबके बड़े बड़े सैकड़े हैं तो आठ एक सौ पाँच सबसे छोटा, इससे बड़ी संख्या पाँच सौ एक, पाँच सौ दस, पाँच सौ ग्यारह, तो सबसे छोटी संख्या इनमें ये है। क्यों? क्योंकि इसका दहाई का अंक जीरो है, पाँच सौ एक। अब इन दोनों में निर्णय लेंगे तो कौन बड़ा, इसका भी एक, इसका भी एक, इसका इकाई जीरो, इसका एक है, तो ये सबसे छोटी संख्या पाँच सौ दस और सबसे बड़ी संख्या पाँच सौ ग्यारह। इस संख्या को देखिए अवरोही क्रम में लिखना। अवरोही का मतलब सबसे बड़ी पहले लिखेंगे, उससे छोटी, उससे छोटी और अंत में सबसे छोटी, इसको बोलेंगे अवरोही, यानी घटता हुआ क्रम। तो इसमें सबसे बड़ी संख्या हमें पहले ढूंढनी है, तो सबसे बड़ी संख्या कौन है, तीन सौ दो है कि तीन सौ बीस है? तीन सौ बीस सबसे बड़ी संख्या, ठीक है। ये निशान ये प्रदर्शित करता है ये सबसे बड़ी है। फिर क्या कौन आएगा, तीन सौ दो, ठीक है। इससे छोटी संख्या कौन आएगी, ये लिख दी, ये लिख दी। अब दो सौ दो और दो सौ बीस, तो दो सौ बीस और सबसे छोटी संख्या कौन आएगी इस बार, दो सौ दो। इसमें क्या है, सबसे बड़ी पहले और सबसे छोटी बाद में। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन है, छह सौ पैंसठ, छह सौ पैंसठ, इससे छोटी छह सौ इकसठ, इससे छोटी पाँच सौ सोलह, इससे छोटी छह सौ पंद्रह। इसमें देखिए सबसे बड़ी संख्या इकतालीस तो हो ही नहीं सकती, चार सौ ग्यारह, चार सौ ग्यारह, चार सौ एक, चार सबसे बड़ी चार सौ ग्यारह, फिर चार सौ दस, फिर चार सौ एक और फिर इकतालीस। इसमें सबसे बड़ी संख्या तीन सौ आठ, फिर दो सौ आठ, फिर एक सौ अस्सी, फिर एक सौ नौ। ठीक है, क्या करना है, आप इकाई दहाई सैकड़ा के स्थान को देखकर पता कर सकते हैं कि कौन सी संख्या बड़ी है कौन सी छोटी है। अगला प्रश्न है, नीचे लिखी संख्याओं की बीच की संख्या लिखना है। ठीक है, आठ सौ उन्नबे, नवासी, नवासी बोलते हैं ना, हाँ नवासी, और आठ सौ सत्यासी। ठीक है, कौन आएगा बीच में? तो आठ सौ अट्ठासी, अंठानवे सौ के बीच में निन्यानवे, एक सौ इक्यासी और आठ सौ उनासी के बीच में कौन आएगा? उन्यासी, यानी उनासी के बाद अस्सी। ठीक है, आठ सौ अस्सी, एक सौ एक और निन्यानवे, निन्यानवे सौ, क्रम इधर या उधर भी हो सकता है। उनासी, इक्यासी, अस्सी, अट्ठासी, छियासी, तो क्या आएगा? सत्यासी। ठीक है, कंफ्यूजन मुझे हमेशा 89 में होता है, इसे बोलते हैं उननब्बे, परंतु उसका नाम वास्तव में क्या है? नवासी। ऐसे ही 79 जिसको उनसत्तर बोलते हैं, जिसका नाम वास्तव में उन्यासी है। ठीक है, आशा है प्रोजेक्ट आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिया करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। अगले वीडियो तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।